सब्सक्राइब करने जा रहा हूं आपके साथ क्लास 12 का जो 2024 के लिए सेंपल फिजिक्स सखाया है उसका सेक्शन ए आजम देखने जा रहे हैं डीटेल में डिसक्शन करेंगे इसलिए मैं इसे सेग्मेंट वाइस ले रहा हूं क्योंकि मेरा मकसद यहां से ही है कि उस पर्टेक्लर टॉपिक से रिलेटेड जो भी कॉंसेट उसके एड़द गिर्द और जो भी पॉसिबल कोईसिंस बन सकता वो पूछा जाए तो कि एक्जेक्ली कोईसन बनेगा ऐसा तो है नहीं लेकिन हा अब तरह देन 1800 वीडियो लेक्ट्टर अभी तक बन चुक हैं नीट की जाई किया किसी कॉंपेटिटिव एक्जामनेशन की सी यूट की पर क्रेशन अगर आप कर रहें तो भी आपके लिए बेस्ट प्लेस है ठीक है अब हम आगे बढ़ने स्टार्ट कर रहें पहले आपके अबढ़ने तक है अब में इस से क्वासं में तो यहां पर देखने है पहला पास है which of the following is not the property of equipotential surface equipotential surface मैं बताताब चलूँगा कौन से topic कहां से electrostatics में से topic आया है बेसिक लिए गर हम बात करें second chapter electric potential and capacitor वाला जो है वहाँ से topic है और जो कि बहुत famous topic है equipotential surface जब आता है तो सर हमें क्या करना होता है हमें पता होना चाहिए कि equipotential surface की जब हम बात करते है फटा फट से थोड़ी बहुत बात करते हैं चल लूँगा में ताकि आपको हलका हलका कुछ समझ में आ जाए पहले पढ़ाओ तो revision हो जाए main motive यही है series का otherwise कोई मतलब नहीं था sample paper अलग से करवाने का motive है कि कीड़ीड़ की बाते करते हैं कोई भी जो surfaces होते हैं एक भी potential surface होते हैं कि खास बात ही होती है कि ऐसा surface जिसके हर point पर potential की value same रहे यानि कि a पर b पर c पर ऐसे करके अलग-अलग different point अगर आप लेते हो तो potential at a, potential at b, potential at c all are equal जो भी उस point लाई कर रहे हैं सभी पर potential same होगा तो for instance अगर मैं बोलूँ आप से अगर मैं सिर्फ दो point को consider कर रहा हूँ तो मैं यहां से यह भी कह सकता हूँ कि va-vb बराबर क्या हो गया 0 हो गया यहीं से एक दूसरा question frame हो सकता है आपकी examination में वो क्या है कि potential difference हमेशा 0 होता है किसी भी इकवी potential surface में किसी भी दो point के बीचका potential difference same होता है और शायद हमें definition जानते होंगे potential difference बराबर work done to carry a unit test charge from one point to the another point यानि point A से point B पर आपको work done कितना करना पड़ेगा किसी charge को लाने में वो per unit charge को लाने में जो होता है वही आपका potential difference होता है अब चुकि यहाँ पर from one हमारा potential difference 0 है so this will be 0 and ultimately you will be getting W A B is equal to 0 तो यह दो बाते बहुत important निकलती है इक भी potential surface के cases में कि एक तो आपके इसके हर point पर potential same रहता है इसी कारण से किसी भी 2 point के बीच में potential का difference 0 हो जाता है और इसी कारण से work done उसको किसी भी point से किसी भी point में अगर आप इक भी potential surface में ला रहे हो तो आपको 0 work done करना पड़ेगा यह एक बहुत important factual बात है यह आपको पता हो नीचे इस question के बहाने हमीं यह पता चलिए question बोलना है कि आप भी बताई कि इन मेंसे कौन सा सही नहीं है उससे पहले मैं आपको एक दो बाते और थोड़ा बता देता हूँ ताकि हम direct question पर आजए है देखीगा कभी हमारे पास अगर इस तरही के से electric field है जरह समझना यह uniform electric field बनाने की मैं कोशस कर रहा हूँ by chance आपको uniform ना लग रहा हूँ तो सुन लो uniform है uniform मतलब इनके बीच में gapping जो है वो equal है equal spacing है तो उस समय इनके इन पे जो equipotential surface का काम करेगा वो यह होगा यह आपको जो यह parallel planes दिखाई दे रहोंगे माल लेते हैं plane 1 इसे plane 2 कह लेते हैं तो ऐसा ही करके जितने planes parallel बनेंगे यानि दूस्तर शब्दों में वो सभी planes जो की दिये गए electric field के perpendicular होंगे will be called as equipotential surface इस पे हो सकता है इस पे सारे पे potential V1 हो इस पे सारे पे potential V2 हो ऐसी सारे पे potential V3, V4 कुछ भी हो लेकिन उस particular plane में आपका potential हमेशा constant है इसके किसी भी point को अगर आप उठाओगे potential आपको हमेशा कितना मिलेगा V1, V1, V1 इसमें सब में कितना मिलेगा V2, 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 V2 मिलेगा तो एक नया point समझ में आया कि equipotential surfaces जो होते हैं they are always perpendicular to the electric field यानि equipotential surface हमेशा धिहान रखना they will be perpendicular to the electric field तो equipotential surface के और में तीसरा point आपको ही समझ में आता है तो हमें समझ में आ गया कभी भी अगर uniform electric field होगा उसके लिए equipotential surface इस plane की तरह बनेंगे यानि की planes बनेंगे जो कि perpendicular होगे electric field यही को ऐसे न आपका लगबा किसी तरह का खोगा भी देख लेंगे और क्या बात बोल सकते है सर equipotential surface के बारे में एक अच्छी बात यह है कि अगर हमारे पास मान लेते हैं कि positive source charge है मान लेते है plus charge है isolated हमने रखावा या फिर हम दूसरे शब्दों है ऐसा मान लेते है कि कोई हमारे पास spherical shell है या sphere है इस तरह का और यह charged है और यह charge है इस पर plus charge मान लेते हैं इस तरीके से plus plus charge हमने इस पर assume कर दिया कि इस पर plus charge मौझूद है तो किसी भी spherical surface से जो electric field होता है वो radially outward जाता है यानि कि radially outward मतलब इस direction में electric field directed होगा यानि radius के along direction में electric field होता है हमेशा ध्यान रखना positive charge की कह रहा हूँ radially outward होगा positive charge के case में अगर यही negative charge होता है तो फिर यह radially inward हो जाता ठीक है आप जानते हो क्योंकि plus charge होता है वो repel करेगा किसी भी test charge को यहाँ पर रखे वे बाहर की तरफ बाहर की तरफ बाहर की तरफ इसलिए equation यहाँ से यह भी बनता है कई बार exam में मैंने देखावा बनता हूँ कि electric field lines को draw करो किसी isolated positive charge के लिए तो वो ऐसी बनेंगी यह एक अलग question आपको आ गया अगर यही negative charge होता है तो फिर हो सारे की सारी electric field क्या हो जाती inside आ जाती यानि कि वो सारे की सारी इधर को आने लग जाती साथ आप logic समझ रहोंगे यह अंदर को क्यों आ रही है क्योंकि यहाँ पर कोई test charge अज्यूम कर लो plus है तो यह plus इस minus को अपनी तरफ खींचेगा यानि minus plus को अपनी तरफ खींचेगा इसलिए इस पर electric field lines अंदर की तरफ होंगी isolated negative charge में तो radially invert होगी फिलहाल पूरी बात बताने का मकसद इतना ही था कि इस particular case में अगर आप देखोगे अगर हम कोई बोलें कि कोई यह positive charge बीच में रखा था इतने सारे charge न माने सिर्फ एक की single charge मान ले बीच में center में positive charge रखा था तो उस को center मान कर जितने concentric spheres बनेंगे जैसे कि एक वो बना एक ये बना ऐसे करके एक हो सकता है third कोई और बन जा मैं एक और बना लेता हूँ ऐसे करके कोई एक third बना तो basically यह concentric spheres है और यह सारे के सारे spheres के अगर खास बात आप देखोगे again they are perpendicular to the perpendicular to the electric field इसलिए मैं ही कहना चाहता हूँ कि पॉइंट चार्ज के लिए जो equipotential surface होता है वो spheres होते है समझ रो point charge के लिए equipotential surface spheres होता है concentric spheres अब आयता है question पे बोले हैं मैं से कौन सा गलत है पहला they do not trust each other बिल्कुल सही बात है electric field line equipotential surface कभी भी एक दूसरे को intersect नहीं करते है उसके पीछे current यह होता है कि अगर किसी दो आप खुदी सोचो कि माल लेते हैं equipotential surface है और इसका potential v1 है और इसी तरीके से दूसरा equipotential surface इसका potential v2 है सब जगे अब इस particular line को अगर आप focus में लो तो ये line ऐसी है जो v1 पर भी exist कर रही है अब सोचो अगर ये intersect कर रहे होते तो किसकी बात सुनी जाएगी v1 की या v2 की सर फिर तो अगर ये बोलेगा कि मेरी बात सुनो इस पर potential v2 रखो वो बोलेगा मेरी बात सुनो इस पर potential v1 रखो तो गड़बड हो जाएगी न सर इसलिए intersect नहीं कर सकते कभी भी दो equipotential surfaces कभी भी दो equipotential surfaces intersect नहीं कर सकते दब वर्गडन in carrying a charge from one point to another in equipotential surface is zero बिल्कुल सही बात है जीरो होता है ये गलत statement नहीं होगा क्योंकि गलत बुचा हुआ है for a uniform electric field there are concentric spheres ये गलत है क्योंकि मैंने आपको पीछे दिखाया है uniform electric field जब होता है तो वो parallel planes होता है और concentric spheres तब बनते हैं जब isolated charge के लिए आप बात कर रहे हो point charge के लिए they can be imaginary spheres yes sir, imaginary spheres ही होता है जैसे कि basically अगर हमें कोई plus charge देते तो imaginary तोर पे समझ सकते हैं कि उसके आसपड़ो concentric spheres बन रहे हैं they all are equiptential surface अब बढ़ते है sir, next question की तरफ इसका पहले concept समझ लो उसके बाद हम questions पे switch करते हैं पहले concept समझने पे focus करेंगे ठीक है तो sir, concept कूल मिला कर इतना होता है कि यह हमारे पास एक electric field है आपको मैं hint दे रहा हूं ताकि आपको समझ में आए जो आपने मेरे से detail lecture पड़े है उनसे यह चीज़े कैसे link हो रही है आपको ऐसा न लगे कि कुछ नए question आगिया question को पूछने का तरीका जरूर creative है लेकिन चीज़े हम वही है आप इतर देखो जैसे हम बोलते थे derivation भी हमारा होता था कि जब हम किसी electric field dipole को किसी electric field में रखते है तो क्या होता है तो इसका answer होता है उसमें एक torque generate होता है which tries to rotate an electric dipole within the direction of an electric field याद करो सारी बाते दुबारा दिखा देता हूँ minus q plus q charge है आप जानते हो electric field अगर यहां से यहां लग रहा है that will be f is equal to q e again लेकिन opposite direction में तो इसका करण forces are equal in magnitude but opposite in their direction e दोनों के लिए same है क्योंकि uniform electric field में चर्जा कर रहे है तो कुल मिलागर कि यह एक torque generate करेगा क्योंकि coupling force यहां पे आया क्योंकि forces are equal in their magnitude just opposite in their direction and not lying in a same line of action इसका line of action यह है इसका line of action यह है कि there will be a torque जब भी आपका couple generate होता है एक torque बनता है और वो torque हमेशा क्या करता है उसकी value क्या होती है आपको याद होगा torque is equal to हमने हापे calculate की रहती है p e sin theta यह हमने properly calculate की जो कि बिल्कुल भी बड़ी बात नहीं है क्योंकि आप सभी जानते हो जो torque निकलता है वो निकलता कैसे है force into perpendicular distance जो की 2L sin theta है इन दोनों charges के बिल्का perpendicular distance बस आप समझ गए कि यहाँ पर F को हम QE लिख सकते है तो QE 2L sin theta और यहाँ से आप सीवे समझ सकते हैं कि Q और 2L मिलके dipole moment P बनाएंगे और E sin theta आपको directly समझ में आगे derivation कैसे हुआ बहुत important derivation था इसलिए बता भी दिया लगे हाथ क्योंकि मुश्किल नहीं था बताने में इसलिए मैंने सुचा बता देता हूँ फटाफट से अच्छे समझ में आ जागा अब आप खुद सोचो यह torque में question आ सकता है में चला जाओ तो यह main बात होती है बिल्कुल धियान रखना theta किसके बीच का angle है p vector और e vector के बीच का angle है p यानि कि dipole moment e vector यानि electric field के बीच का angle है खुद ही समझ सेकते हो कि अगर theta 0 हो गया यानि कि अगर यह electric field के along है तो कोई torque नहीं लेगा क्योंकि torque बोलेगा मेरा काम already पहले से हुआ है ठीक है अगर theta की value 90 है तो maximum torque लेगा जब इस तरह से dipole को आपने रखाऊगा electric field के साथ तो maximum rotation आएगा समय तो torque की value maximum होगी अब इसे question के format पे समझते है क्योंकि numerical मैंने आपसे पहली भी बोला है बनते जरूर है लेकिन अगर concept clear है हलका सा मारा derivation अच्छे से किया तो कोई से में कुछ भी नहीं है इधर देखो आपको दे रखा है electric field की value बाल्यू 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 पर कूलाम दे रिखी है आपको electric field की value उसके बाद at an angle of 30 degree experiences are top यानि 30 degree पर रखा हुआ है और torque experience जो हो रहा है वो 4 newton meter का हो रहा है the charge on the dipole of the dipole यानि charge की value कितनी होगी जब कि आपको L दे रखा 2 cm 2 cm यानि 2 x 10 is to the power minus 2 meter अब प्लीज धियान रखना हम जब भी length को लेते थे 2 L लेते एक तरह से अपना style होगा समझने का आप अपने style से समझ सकते हो तो कहने का मतलब होगा आप बोलो कि torque is equal to हो गया sir P e sin theta क्योंकि हम लोगों को पता है अब जैसे ही आपने लिखा torque is equal to P e sin theta हो गया तुरंत torque की value 4 डाल सकते हो रही बात P की value तो P होता था 2 L into Q 2 L मतलब length और Q मतलब charge की value और E sin theta और sin theta इस बार sin 30 दे रिखा आप सबको solve करो 4 लिखो 2 L की value एक साथ लिखोगे कितनी आप confused बिल्कुल नहीं होगे इसमें मैं clear कर दिया मैंने actually पहली आपको ये इतना हो गया रही बात E की actually Q बच चुका है 2 into 10 raise to the power 5 और sin 30 यानि के half होता है और यहाँ पे Q निकालना उसे लिख दिया जो unknown है ये कड़ी गया तो 2 into बराबर 10 की power 5 minus 2 कितना होता है 3 into Q हो गया तो Q बराबर हो गया 2 divided by 10 raise to the power 3 और इसको आप उपर लाओगे तो 2 into 10 raise to the power minus 3 Q हो जाएगा जिसे आप दूसरे शब्दों में 2 milli Q बोल सकते हो क्यों कि milli मतलब इतना होता है तो option आपका number C आपका सही हो गया और बिलकुल एकदम straight forward question है कुछ भी नहीं है और मैंने इस बार भी जैसे कि आप से बोला था ठीक है आप बोलोगे तो मैं अलग से फिर अपने expected MCQs भी ले आऊँगा आप comment section बता देना यह मैं फिलाल गोई करा रहा हूं जो sample paper में दिया है a metallic plate exposed to white light emits electron for which the following colors of light the stopping potential बहुत easy question one of the easiest question यह लेकिन इदे को easy तब होगा जब हमने chapter पढ़ा है अभी हाली में मैंने आपको सारे one shots करा है one shot करा है इसले गए ताकि आपका एक बारी में proper revision हो जाए with understanding सिर्फ ऐसी नहीं की काम चलाओ करा रखा proper understanding के लिए देड़ देड़ दो दो खुंटे तक बिठा के करा रखा है आपको याद होगा dual nature of matter radiation मैंने exact मतलब बता रखा है जो notes दिये थे मैंने आपको whatsapp group में description में आप देखना वहाँ पर भी और telegram में भी डाले थे उसमें भी मैंने strictly आपको समझा रखा है लिख रिख के बता रखा है कि भाई stopping potential का मतलब क्या होता है वो topic तो भी दुबारे relate नहीं कर पाऊंगा लेकिन हाँ इतना हलका सा भी बता सकता हूँ कि जब भी आपकी जैसी ये plate है आपको क्योंकि मैंने बूला है concept दूँँगा तो concept देता वा चलता हूँ direct answer ना बताते में ये plate रहती है इस plate पे जैसी आपका कोई एक photon गिरता है माल लेते हैं किसी H new energy का कोई photon गिरता है इससे electron का ejection चालू होता है अब ये electron भागते वे जाते है सामने वाली plate पे इस plate को emitter कहते है और इसको acceptor आप क्या सकते हो इस plate पे जाते है इससे निकल रहा है इसलिए से emitter कह दिया और acceptor की तरफ जाते है यानि कि positive plate ही होती है अच्छा ही positive क्यों होती हुई क्योंकि हम इसे इस तरीके से connect कर रखा है हमने कि यहाँ पर हम positive potential देता है इस plate को तो आपको story भी समझा देता हूं साथी साथ अभी electron इसकी तरफ भागना चालू हो गया लेकिन अब एक बारी के लिए सोचो कि अगर हमने इसके potential को कम करना चालू किया मतलब क्या कह रहा हूं sir यानि कि अगर इसकी positivity यह positive और ही negative इसका मतलब सिर्फ इतन है कि अगर यह 10 volt पर है यानि less than 10 पर होगा अब मैं कहना चाहरा हूं कि मैं इसकी polarity को बदलूँगा धीरे जले क्योंकि हमने इस तरह का arrangement किया रहता है कि इसकी polarity को और इसकी magnitude को हम समय के साथ साथ बदल सकते है इसलिए माल लेता है मैं इसको positive से कम करता हूं यानि कि यह इसको 0 रहने देता हूं 0 potential पर यह पहले माल लेता है 5 volt पर था मैंने इसे 5 से 4 किया 4 से 3 किया 3 से 2 किया अब देखता है हो क्या रहा होगा जब मैं इसे 5 से 4 कर रहा हूं तो basically इन positive charge क्योंकि पहले माल लेता है इतने positive charges यहां पर थे या फिर यह plate उसको oppose करना चालू कर रही है धीरी देम ऐसा भी समझ सकते है फिर मैंने potential को और कम किया 4 से और किया 3 हो गया फिर 3 से और कम किया 2 हो गया 2 से और कम क्या 1 हो गया क्योंकि वह 0 वोल्ट पे और माइनस पे जीरो पे और माइनस टू पे इस ते क्या आगे कि इस प्लेट का भी नेचर बदल गया अब यह plate नेगिटिव की तरह react करने लग गई है और अगर यह negative की तरह react कर रही है तो जो भी electron इसकी तरफ आएगा यह उसे अब repel करना चालू कर देगी तो हम ऐसे करते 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 हम अपने इस potential को कम करते रहते हैं तब तक जब तक कि हमें यहाँ पर मिलने वाले current की value जीरो नहीं हो जाती जीरो होने का मतलब है कि यह इतनी negative हो गई कि इसका highest maximum kinetic energy वाला electron अब यहाँ नहीं पहुच पा रहा यानि उसको तक zero कर देता है मैंने full concept detail में discuss कर दिया मेरी planning नहीं थी ऐसा करने की लेकिन कर दिया मैंने मुझे लगा पता नहीं क्यों मनसा क्या इसलिए कर दिया ठीक है ठीक है इस तरीके से पढ़ना है आपको हमेशे जब भी पढ़ना है revision भी हो गया आपका अब आप खुद सोचो कि माल ल पोटेंशल को कम करते रह रहे हो वैस्ट स्वारी निगेटिव पोटेंशल को बढ़ा रहे हो मतलब समझ रहो माइनस 1 माइनस 2 माइनस 3 तो वैसे वैसे यह हाईली निगिटिव होती रही है और यह जितनी ज्यादा इलक्ट्रों को रोकने लग जाएगी उतने ज्यादा इतना क्यों खीश ढरी किना च्रेक तर्शन केया हुकि करा है लेकिन मैं सो Great यह हमने यह मैं आपको हमेशा बता रह रहे कि से जिसकते हैं जिसका ज्यादा उसकी एनर्जी जाता है न्यू मतलब होती है frequency और frequency पहचानने का सबसे अच्छा तरीका होता है color और मैंने आपको हमेशा बता रखा है विद्गयोर ध्यान रखा करो और विद्गयोर में आगे जाते समय frequency исп तो इस में क्या होगा ना कि जैसी आप negative potential को बढ़ाते रहते हो अने cutoff potential को बढ़ाते रहते हो वैसे वैसे ये plate more negative होती है यानि कि ये energetic electron को भी यहाँ पर रोकती रहती है तो आपके पर एक ही तरीका अगर आप तब भी चाहते हो कि मैं electron को भेजू महाँ पर तो आपको highest kinetic energy वाले electrons को भेजना पड़ेगा और वो तब ही possible है जब आप ज़्यादा frequency वाली light को भेजोगे ये बात में कह रहा था शायद आप समझे होंगे आप ज़्यादा नहीं बोलता अब metallic plates exposed a white light emits electron for which of the falling light the stopping potential will be maximum तो stopping potential मतलब आप समझे होंगे ये आप तो ये stopping potential word use कर सकते है या ये इसे negative potential बोल सकते है वो maximum किसके होगा sir violet light के लिए maximum होगा बहुत clarity के समझ में आना चाहिए क्योंकि violet light के लिए इसले ज़्यादा होगा क्योंकि violet light की जो frequency है वो सबसे ज़्यादा आगे जाने पर frequency कम होती है इसलिए इसकी सबसे ज़्यादा frequency होगी और इसकी सबसे ज़्यादा frequency होगी तो इससे निकलावा जो electron होगा यानि कि violet light से निकलावा जो electron होगा वो highly energetic होगा यानि कि maximum kinetic energy maximum energy लेके आएगा और सबकी comparison की light के उसमें और अगर ये plate इसको भी रोग दे रही है तो जरूर इसका मतलब यहाँ पे बहुत और minimum obviously red के लिए I think मैं clear कर पाया होगा मुझे satisfaction चाहिए होता है जो मिलिया आगे पढ़ते है अब इसमें ज़्यादा बाते तो नहीं बोलूगा लेकिन छोटी मुटी बाते बोल देता हूँ helium two positive ion जो होता है इसी को हम alpha particle कहते हैं आपका revision कराने के लिए बाते बता दी यह नहीं helium क्या मतलब sir helium में sir 2 protons होते है और 4 nucleons होते है इसका मतलब यह होता है कि helium में 2 protons हो गए helium में ठीक है और 2 proton है और 2 neutron है हम कुछ नहीं करते हम helium में से जो की दिखता कैसा है ऐसा मैं आपको कुछ और समझा रहा हूँ यह question तो कुछ भी नहीं है खास मैं भी कुछ और समझा रहा हूँ आपको ठीक है देख लो इसर मैं कुछ और समझाने के लिए जान बुछ के बहाना मिला इस question से इसले बोल दे रहा हूँ देखो यह 2 electrons इस तरीके से दो प्लस का क्योंकि अब उसके पास पहले क्या था helium अंचार्ज था क्योंकि दो पॉजिटिव दो निगिटिव थे लेकिन अब helium के पास सिर्फ दो पॉजिटिव बचे वे इसलिए इसे हम कहते है helium का nucleus जब उसमें से दोनों electron चले जाते हैं और इसी helium के nucleus अलफा पार्टिकल कहते हैं फिलाल के लिए बात समझ लो बाकिस question में ज्यादा कुछ नहीं था क्योंकि इस question में सिर्फ इतना ही है कि बोलते हैं कि alpha particle यह आप 9th class के बच्चों से पूछो को वह भी आपको बता दिंगे atomic structure में जम पढ़ते हैं कि most of the alpha particle जो थे वो सीधे चले गए सीधे इसले चले गए क्योंकि जो atom था उसका most of the part क्या है 99% part of atom is vacant यह हां से निकल के आती है बात और फिर उसके बात लेकिन कुछ एक 8000 में से एक electron return back करता है तो वह यह बताने की बात है कि center में इसका powerful charge मौझूद है plus charge plus इसले क्योंकि इसने alpha particle को bounce back किया और alpha particle positive ने चलका तो positive को bounce back positive कर सकता है इसलिए इसके nucleus में कोई positive charge बैठावा है तो फिलाल के लिए इस question में तो बहुत simple question था कि when alpha particles are sent through a thin gold foil most of them go straight through the foil most of them straight चले आते हैं इसका कारण क्या है क्योंकि vacant अंदर से काफी part अब देखते है alpha particles are positive जा इसका कोई reason नहीं है of an alpha particle is more than the mass of an electron यह बात सही है लेकिन इसका से कोई लेना देना नहीं है उसके आप जाली होगा तो बहीना टकराई चले जाएगा alpha particle बस ही इसका explanation यह मैंने निया था सअ बहुत सिंपल को इसन लेकिन देख लो हम लोग क्लिरटी किसा बता सकते हैं यह यह एक पोजिटिव एकसे से हैं और इलेक्ट्रों इसके आराउंड मुव कर रहा है मालने ते हैं इलेक्ट्रों मूव कर रहा है magnetic field which is parallel to the positive axis यानि कि electron move कर रहा है positive x axis में inside a magnetic field and magnetic field is along to the y axis parallel to the positive axis यानि कि अगर हम बोले कि यह y axis है हम ऐसी बनाते हैं अगर इसी भी z axis बना दो तो देखते हैं क्या होगा तो ऐसी बने बना दिया जन्रली हम ऐसी बनाते हैं तो कुल मिलाकर magnetic field गा direction जो है this is the direction of magnetic field ठीक है अब वो बोले है now if the direction will be the magnetic तब बोले है in what direction will the magnetic force be act magnetic force की बात कर रहे हैं यानि कि Lauren's magnetic force आपको याद होगा शायद यह बहुत basic चीज होती थी क्यों V vector cross B vector बहुत detail में मैं इसको बताया रहता अभी हाली में मैंने one shot डाला था detail में सब discussion किया इसके बारे में तो जिन्होंने वो देखा था वो तो 100% कर दिया बाकी लोग प्लीज देख लें याप है अगर आपको नहीं समझ में आता तो ठीक है यह निकलता है QVV sign theta कोई खाज इसको directly आप ऐसे भी बोल सकते हो अगर आप इसका सिर्फ magnitude बोलना चाहते हो फिर आपको direction देना पड़ेगा direction obviously क्या है V vector और B vector के cross के एकवल हमें इसमें direction ही बताने है तो आपको V vector और V vector क्या होता है ध्यान रखो सोचो इसमें दो case हो सकते है इसका मतलब उसमें F हो जाएगा directly proportional to negative of V vector cross V vector यानी कि अगर आप किसी electron जैसी चीज के लिए बात करो जैसे इस question में की जारी है जो negative है तो इसमें आप V cross B का जो answer निकालोगे वो force का direction नहीं होगा उसका just opposite करना पड़ेगा जैसे एक बार V cross B निकालते हैं कैसे निकालते हैं V cross B सर V मतलब इसी velocity से electron इधर को move कर रहा था तो V cross B नीचे को जा रहा है अगर आप थोड़े पड़े लिखे लोग है आप जानते होंगे कि V cross B मतलब क्या होगा V मतलब किस क्या लोगा X axis के तो I cap होगया B किस के लोग है assert J cap i cross j कितना होता है k cap न एक मिनट आ यह क्या हो रहा है i cross j कितना होता है k होता है i j k होता है बिल्कुल बात है लेकिन मुझे गलत सा लग रहा है यह माइनस कि होना चाहता एक मिनट आ अ क्यूद B cross B एक मिनिट वी वेक्टर आए एकसेकस के लॉंग एटी अच्छा देखो मेरी बात सुनो यह हो गया आए के लॉंग और बी वेक्टर हो गया आपका जी के लॉंग और रिजल्ट आए के के लॉंग दुबार ऐसे एक बार मैं इसको पहले फियर वर्क में करता हूं उसके बाद म इस तरह की situation है वो इस तरह की यह है वी वेक्टर का डिरेक्शन और यह आपको दिख रहा होगा शायद यह है वी वेक्टर का डिरेक्शन यह वादा तो वी से हाथ रखो वी में बी की तरफ कर्ल करो यानि इसको कर्ल करोगे थम नीचे जाएगा नीचे मतलब कि नीचे यान आए V cross B का जो कि याली direction में जाएगा यानि निगिटिव of V vector cross V vector इधर जाएगा और इस case में वही force का direction होगा यानि positive Z axis के along हमारा direction आएगा यह मेरा result आ रहे है मैं इसको दुबारा से cross check वगएरा और करना चाहता हूं जारा दूसरे तरीके से भी ठीक है आए तिंग मैं सही कर रहा हूं कुछ गलत नहीं कर रहा हूं एलेक्ट्रों इस मोविंगा पॉजिटिव एक्से इन मेगनेटिक फिल्ड विच पैरलल तुदी पॉजिटिव पॉजिटिव आप देख लेना अलॉंग पॉजिटिव एक्से अगर आपको इसमें कोई डाउट ह प्लीज नीचे पी मुझे बता देना लेकिन मुझे पता नहीं क्यों लक्स हा रहा है कि कुछ दिक्कत तो नहीं हो रही लेकिन एक तरफ से आ रहा है कि नहीं है सब कुछ तो सही किया वा दिक्कत कहा से हो रही है क्योंकि मुझे ऐसा आ रहा है कि जब मैं क्वेसिन करके आ अगर कोई समझते हैं आप मैंसे बात तो आप समझ पार होगी यह बेसिकली इसके एक्वल हो गया और इसका मतलब है वेक्तर अलॉंग है जे कैप के और वेक्तर अलॉंग है आपका कि नहीं कर रहा लेकं दूसरे तरीके से मिरा अंजा माइनस के आ रहे है तो गजे इसे थोड़ा सा भी रख लेता हुद जाया थी कहो है वहां पर वरना में क्लीर करके बता दूंगा बता दूंगा हो अब लोगो थोड़ ताइम भले लग जाएगा क्योंकि ये confusing रहता कही बार आपने सुनाओगा magnetic susceptibility आपने magnetic force सुनाओगा या आपने intensity of magnetization सुनाओगा परा-magnetic, diamagnetic, theromagnetic ये सुनाओगा और permeability सुनाओगा इन सारे concept को मैं अभी बता रहा हूँ हाथ वाथ कोई जर्वत नहीं थी है सब कुछ करने की लेकिन मैंने पहली बोला यह हम बहाने के तौर पर ले रहे हैं sample paper को मैं इसके जरी अभी concept बिल्ट कर रहा हूँ इधर देखो हमारे पास कुछ terms होते हैं जैसे एक होता है हमारे पास जाई ये जाई जो होता है इसे कहते है magnetic susceptibility क्या केते हैं magnetic susceptibility magnetic susceptibility magnetic susceptibility सर क्या गड़ती है यह होती है सर यहां पे input होता है और उपर पे आपके पास होता है output इसका मतलब क्या होता है सर यह i का मतलब है intensity of please समझना ध्यान से मैं आपका topic clear कर रहा हूँ यह वाला कई बच्चों को topic में problem रहती है intensity of magnetization अभी मैं समझाऊंगा इसका मतलब क्या वा intensity of magnetization है और नीचे पर जो आपने h लिखावा इसको magnetic intensity भी कहते हैं या magnetic force भी कहते हैं तो आप जो आपका मन करें वो आप कहले है यह h लिखावा है m नहीं समझना यह magnetic intensity है magnetic field intensity आप इसे कह सकते हो ठीक है जैसे electric field intensity और electric field almost same same होता था ने वैसे यहां नहीं है magnetic field generally use के जाता है b के लिए और magnetic field intensity यूज के जाता है h के लिए तो इस तरीके से में एक एक करके clear करता हूं आपको funda क्या है यह h के बारे में थोड़ी से एक बात में आपको पहले यहां कोने में बता दू कि h जब भी आपको निकालना होता है इसको निकालने का तरीका क्या है इसको निकालने का तरीका आपका जो magnetic field induction होता है B होता है उसको mu naught से divide कर देते है तो आपका H निकल जाता है और H basically एक vector quantity होगी obviously क्योंकि वो भी B vector और mu naught भले एक scalar है तो B vector का जो direction वो ही H का direction आप समझे बात को जैसे for example हम समझे कि एक solenoid है इस solenoid की case में आप सभी जानते हो कि solenoid में जो magnetic field होता है solenoid में जो magnetic field बनता है अगर आप जानते हो तो mu naught into ni होता है जहांपे n जो आपका है वो कुछ और नहीं number of turns per unit length होते है तो इसका मतलब यह हो गया कि अगर आपको कोई बोले कि H निकालना है तो आप बोलोगे B upon mu naught और B की value आ रिखे है mu naught ni तो उसी साब से यह आ जाएगा इतना और फिर आप कहा सकते हो ni यानि simply आप कहा सकते हो मैं आप पर जुट जाता हूं थोड़ा H बराबर ni आ आ गया यानि कहने का मतलब है कुल मिला करके आपको अगर magnetic field intensity देखनी है that is directly proportional to current जितना ज्यादा solenoid में current होगा इसका मतलब आप उतना ज्यादा magnetic field intensity वहाँ produce करवा रहे हो और रही बाद N की तो N is not just a number it is number per unit length इसका मतलब क्या हुआस है इसका मतलब यह हुआ अगर आप unit निकालोगे तो I की unit ampere आ जाएगी लेकिन number of per unit length आपकी क्या जाएगी इसकी unit आ जाएगी यह आपको बात है समझ में आ रही है क्या uses का सब कुछ में आपको बताऊंगा बस देखते रहो थोड़ी दिर में आपको समझ में आ जाएगा मैं पहले कहानियों के थोड़े किरदारों से आपको इंट्रड्यूस कर रहा रहा हूं फिर एकदम से physics बताऊंगा इसके पीछी की क्या होती है आपको यहां तकी बाते समझ में आ रही होगी अब हुआ सर एक तो हलका हलका समझ में आया भी थोड़ा बत समझ में आ गया क्या होता है अभी देखते है अब है एक टर्म में इसका नम है आई इसको कई बार लोग वैसे M से भी रिप्रेजेंट करते हैं लेकिन M से रिप्रेजेंट करोगे तो वो आपको प्रॉब्लम दे सकता है इसे कहता है intensity of magnetization असल में यह आई जो होता है आई बराबर होता है capital M divided by volume यह है V P से रिप्रेजेंट करते हैं और जो कि M Q into 2L के एकोल होता है वैसे ही magnetic dipole moment होता है जो कि dipole के जो poles होता है यानि कि M pole strength और उनकी length के बीच के multiply के बराबर होता है कोल में लाकर यह है M जिसे vector कहेंगे जैसे कि आपका आपने देखा जैसे आपका electric dipole moment P एक vector होता है वैसी magnetic dipole moment भी vector quantity है और नीचे obviously volume है volume कोई ऐसी खास vector quantity नहीं है तो obviously यह भी एक vector quantity होगी अब समझो बात को आपको अगर थोड़ी जानकार होगी इतना समझ में आया है फिलाल आ रहा है से समझ में देखो यार मैं आपने कभी पढ़ दें की कोशिस कियोगी इस topic को समझ नहीं आया होगा तब आपको समझ में आ रहा होगा क्योंकि आप समय directly use कर रहा हूँ किसी particular topic को तो हम पढ़ नहीं रहे लेकिन इसको भी मैं देखो तह से उठा रहा हूँ वह question को इक बहाने के तौर पर ले रहा हूँ वरना वहीं से बात करके निकल सकते थे देखो यह जो M है जैसे आप magnetic dipole moment कहे रहो इसका general formula होता है INA INA का मतलब होता है I मतलब होता है सर आपका electric current for example के लिए समझो कि जैसे coil है इस coil में current flow कर रहा है let's say इसकी value I है इस current की और इसमें माल लेते हैं N number of turns है N number of turns है और इसका surface area जो है यानि जो इसका area है जो ring का वो pi r square यानि कि pi a square होगा अगर इसकी radius a है तो तो आप समझ गयोंगे कि N number of turns को represent कर रहा है A area of the coil को represent कर रहा है I उस पर जाना ले current को बता रहा है तब ये एक magnet की तरह behave करता है और उस magnet का जो dipole moment होता है उसे हम capital M कहते है which is equal to the current into area simply N depend करेगा 2 coil न तो 2 IA 3 IA ऐसे करके ठीक है तो main IA याद रखो हो सके तो बहुत important चीज़ बता रहा हो ये कुछ type of substances are होते है जैसे एक होता है अब हम पहने हमेंक पहर एक एक हम्यम burnout हम देखेंगे कि ये होते क्या है है इसमें क्या-क्या होता है देखो मेरी बात को समझना असल में जब आप आपके पास कोई material है कोई एक material है कोई इसका sample है आप बोलो कि यह paramagnetic material है कैसे बोला सर आपने मैं बताता हूँ आपने इस पे externally बाहर से एक h create किया h का मतलब सर फिल्ड strength यानि magnetic field strength या सरल सब्दों में यह समझो कि current current लगा के magnetic field generate कर रहे हो आप क्योंकि मैंने आपको पीछे दिखाय है h is simply equal to i a आप देखो यहाँ ni h is simply equal to ni तो cool मिला के basically आपने per unit length बेट जितना current डाला उसी को है दूसरे शब्दों में आप समझ पा रहे होंगे यह एक kind of input है जो आपकी तरफ से दिया जा रहा है system में तो आपने material को रखा और magnetic field की strength अप अपने हिसाब से बड़ा घटा रहे हो समझ रहो magnetic field के अंदर डाल दिया एक material body को इसको डाल दिया अभी सान्ती थी कुश स्विच आन के current के current magnetic field आया आपने और current को increase के और कर रहा तो आप बिसकली input है input आपके हाथ में रहता है इसलिए से input कह रहा हूं है अब इससे क्या होता है कि जो यह sample आपने लिया इस sample के अंदर हम जानते हैं कि वो atom वगेरा से मिलके बनोता है atom होता है तो उसमे electron वगेरा होते है proton वगेरा होते है तो उनके बीच में कहीं ना कि एक dipole वगेरा बनता होगा plus minus की बीच में तो उसकी ज़्यादा सिंपल सी बात करता हूं जो में बात है वो यह कि पैरा मेगनेटिक की केस में एक और मेगनेटिक फिल्ड क्रियेट हो जाता है इस सेंपल के अंदर by the influence of an external magnetic field which is applied by you जो आपके तरह apply किया गया है उसके influence में आने के करण इसकी body में इस तरह के changes कुछ होते हैं कि इसके अंदर भी internal magnetic field create हो जाता है और वो internal magnetic field का direction क्या रहता है along to the direction of an external magnetic field एक बात ऐसे ही करके अब दूसरा अभी समझाता हूँ conclude करूँ अचिंता मत करूँ अब हम लेते हैं दूसरा example die magnetic का फिर से हमने die magnetic में input के तौर पे h दिया अपना h मतला magnetic field strength हमने चालू की लगाना magnetic field intensity हमने चालू की लगाना ठीक है अब उसके करण क्या आता है इस kind of material की क्या property होती है कि यह just opposite magnetic field create करता है just opposite magnetize होता है यह M जो represent कर रहा है यह total dipole moment कहलो आप magnetic dipole moment कहलो यह इसी को आप intensity of magnetization भी कह सकते हो क्योंकि intensity of magnetization जो है वो M पर ही relate कर रही है तो M का और I का direction दोनों का same होगा बस थोड़ा फरक ध्यान रखो M का मतलब है magnetization की intensity M का मतलब है magnetic dipole moment और अगर magnetic dipole moment को per unit volume में consider किया जा रहा है तो उसी को हम intensity of magnetization कहते है तो आप I भी लिख सकते हो M की जगे कोई चलेगा फिरो-magnetic substances में क्या होता है जैसे हम फिरो-magnetic substance को external magnetic field intensity के influence में रखते हैं तो हम एक बात देखते हैं कि इसमें बहुत जादा तेजी के साथ एक repulsion होता है यानि opposite direction में magnetization होता है तो यह तीन बाते देखने को मिली आपको अब यहीं से पूरा game खतम हो जागा अगर आप कोई इस कहानी में यह समझ में आता है कि पेरा-magnetic substances वो हैं जो external magnetic field में रखने पर Feebly attract होते हैं basically उसकी तरफ attract होते हैं attract होने का मतलब magnetic field के along directed हो जाते हैं कौन sir? किसकी बात कर रहा हूँ? मैं बात कर रहा हूँ sir paramagnetic substances तो paramagnetic substance कही ना कही external magnetic field में एक तरह का attraction शो करते हैं यानि उसको along ही जाते हैं उसको support करते है external magnetic field को लेकिन बहुत हलकी मातर में, इसलिए आपको दिख रहागा मेरा arrow comparatively काफी छोटा है, अब diamagnetic substances वो हैं जीनिया आप जैसे external magnetic field में रखते हो, वो बिलकुल move लाके दूसरी तरब बैठ जाते हैं, यानि वो external magnetic field को बिलकुल oppose करते हैं, लेकिन हलके तोर पे, बहुत भारी तरीके इसलिए मैंने इसका arrow बड़ा बनाया, आपको समझ में आ पा रहा हुआ शायद, तो paramagnetic एक तरह से magnetic field के along, diamagnetic और ferromagnetic एक तरह से repulsion शोटते हैं, जिसके कारण आपको तुरन समझ में आ गया हो, ह एच और M में direction का फरक वागेर, आपको इसलिए समझ में आ गया होगा, अब एक term पीछे मैंने यूज किया था, इसका नाम था, magnetic susceptibility, सर, magnetic susceptibility मतलब मैंने बताया था, कि नीचे पर लिखना है, H, उपर पर लिखना है, I, I लिखो या M लिखो, ठीक है, आप समझ पार होगे, यह M या I, M या I, दोनों का direction को एक ही चीज़ों बतायागा, क्योंकि आप ज intensity, यह क्या है, intensity of magnetization, कितना जादा magnetization की intensity आ रही है, अलग-अलग material के लिए वो अलग-अलग है न, तो इसका मतलब सर, वो output है, तो यह हो गया आपका जाई, जिसे हम क्या कह रहे है, जिसे हम कह रहे है, magnetic susceptibility, तो इसकी value यह हो गई, अब आप एक-एक करके समझोगे बातों को क्या क्या है, आप क्या, अगर मैं इसकी direction वगेरा किससे समझ नहीं कुशिस करो, क्या आपको नहीं लगता, I are at same direction में, तो क्या आप समझ पा रहे हो कि यहाँ पर जाई आपका greater than 0 होगा, मैं यह कहना जा रहा हूँ, आप 0 के greater than 0 वही बात है वैसे तो, लेकिन positive के terms में समझ जाद अच्छे से मेरे खाल से समझना आएगा, यहाँ पर जाई क्या है, सर पॉसर देगा, सर इन दोनों में जाई क्या होगा, सर दोनों में ही जाई negative होगा, मुझे एक छोटा साना confusion हो गया चनक से, पता है आपको, एक रुखना पड़ेगा, मुझे confusion हो गया इसमें चनक स अभी का भी clear कर लेते हैं, अब वो इतनी जल्दी होना मिल जाएगा, मुझे ना चनक से confusion हो गया, फेरो मेगनेटिक में यार, सही confusion था मेरा, फेरो मेगनेटिक के लिए positive ही होता है, तब ही तो मैं खूँँ कि फेरो मेगनेटिक का तो नामी फेरो मेगनेटिक है, जैसे फेर हाई अमाउंट में करते हैं, लेकिन along to the direction of external negative, ठीक है, अब आपको समझ में आ गया, positive, positive, negative, आपको समझ में आ रहा होगा कि कौन-कौन, diamagnetic शो कर रहा है, डाई मतलब opposite जा रहा है, और paramagnetic हलका, ferromagnetic भारी, लेकिन उसके along जा रहा है, ये समझ में आ गया, अच्छा, दूसर 1 तो नहीं कह सकता, मैं, आप समझो, minus 1 से 0 के बीच में ये कहना चाह रहा हूँ, यानि इसकी value क्या होगी, जैसे example लेकिन negative में, आप समझ रहो, इसकी value 0.2 होगी, तो positive में होगी, ये फरक होगा, और इसकी value कैसे होगी, sir, greater than 1 होगी, greater than 1 होगी, यानि मतलब क्या होगा, sir, इ ये भी समझ जाओगे, कि negative positive क्यों कहा मैंने है, ये इनकी value को less than, क्यों कहा मैंने, आप इधर देखो, आपको मैंने यहाँ क्या दिखाया, आप मुझे बताओ, magnitude wise, h is greater than i है की नहीं है, sir, तो उसे साब से h upon i क्या होगया, greater than 1 होगया की नहीं होगया, नहीं, sorry, i upon h निकालने less than 1 रहता है, similarly आप इसमें भी यही काम करोगे, क्योंकि इसमें भी आपका i कम जो रहे है, इसलिए susceptibility कम होगी, ऐसे समझो कि यह, एक ही है, यह उसका दो गुन है, है ना, लेकिन इस वाले case में, आप बाहर से जो external magnetic, वो लगाते हो, h लगाते हो, उससे जादा, उससे जाद आपका value मिलती है, intensity of magnetization को, यानि कहने का मतलब यह है, कि इसमें आपका i greater हो जाता है, h से, तो आप जब i by h को निकालोगे, this will be greater than 1, और i by h ही आपका susceptibility होता है, that will be greater than 1, इसलिए सर, मैंने आपको एक एक चीज क्लियर कर दी, तीनों बाते बता दी, वो negative, positive क्यों होती है, क् क्योंकि sample paper करा के, वही question धोना देंगे exam आले, अब उन्होंने हमें hint दे रखा कि, इसम question पूछ सकता है, मैंने का लो पूछ लो, अब जो पूछोगे, अब कुछ भी पूछ लो आप, यह तो बहुत हलका question था हमारे लिए, देखो आप क्यों था हलका, the relative magnetic parameter, अच्छा, एक लास्ट और बता जेता हूं, क्योंकि वह भी पूछी जा सकती है, इसलिए मैं कोई risk नहीं चाहता, देखो, susceptibility आपने देखा, कि सर मैंने आपको याद कराने लिए, कि इतना अच्छा है, याद करा है, कि output upon input, वरना बच्चों को यही आदमियों पता है, है है, है है, मैंने अच्छा आपको hint दे दिया, कि सर, यह input की, सरी, यह वाला input है, और मैंने समझा है, आपको input क्यों कहने से, क्योंकि हमारे हाथ में है current वगेरा, और यह output है, जो कि अलग-अलग material में, अलग-अलग होगा, ठीक है, और आप अपने notes में अच्छे से-से prepare कर लेना, यह वाले point क यह होती है, mu r बराबर 1 प्लस xi of m, यानि कि जो xi होता है, यह magnetic susceptibility जो होती है, वो depend करती है, relative permeability पर, और इस relation से करती है, relation बहुत important है, प्लीज यार इसको गलत मत करना, क्योंकि यह relation direct आजएगा, चार option में से क्लिक करो, और इसी पर छोटे-मोटे को ऐसे पूछे आ सकते हैं, आप बताओं कैसे है, देखो, इधर देखो, for paramagnetic, for diamagnetic, और for ferromagnetic, एक एक करके, मुझे बताओ, paramagnetic, यह जो xm रहता है, यह क्या रहता है, less than 1, sir, बिल्कुल less than 1 रहता है, sir, यह क्या रहता है, less than 1, यह क्या रहता है, sir, greater than 1, यह clear है, ठीक है, sir, इसका nature रहता है, negative, positive, इसका nature, sir, negative रहता है, इसका nature, sir, positive रहता है, clarity है, हमें, जब लिख रहे हैं, positive, negative, क्यों, क्योंकि वो attraction शो करता है, वो भी उसी क्या लोंग जाता है, बस diamagnetic, repel type का करता है, तो आप समझो, यानि कि यहां की case में value क्या होगी, sir, 1 minus, कुछ, इस type की कुछ होगी, let's say, यहां पर क्या होगी, sir, 1 point, इस type की कुछ होगी, let's say, आप समझगे मेरी बात को, अब आप तुरंट से idea ले, लगा सकते हो, फटा-फट, फटा-फट से, इसमें जो answer आएगा, वो कुछ 1.2 type का आएगा, इसमें जो answer आएगा, वो 1.2 type का कुछ, इस तरह का आएगा, मैं क्या समझाना चाह रहा था, कि जब आप paramagnetic substance के लिए बात करोगे, तो आपका जो mu r होगा, वो 1 से जादा होगा, की कम होगा, देखो, 1 से बढ़ जाएगा, क्योंकि 1 में कुछ add होगी, और जो भी जाएगा, वो positive होगी, अच्छा, diamagnetic के लिए क्लिए होगा, sir, वो 1 से कम हो जाएगा, कुछ greater than 1 रहेगा, मतलब इसके लिए 1 से बढ़ा मतलब ऐसे, क्योंकि 1 में जो भी जूड़ी हो, 0.something है, लेकिन यहाँ पर आप जानता हो, 1 में जो भी जूड़ी हो, 1.something यह उससे भी जादा है, तो यह वाला, मतलब, much larger than 1 होगा, लेकिन यह वाला, greater than 1 होगा, और यह वाला, अगर more than unity बोलता, तो फिर भाई हो, paramagnetic भी हो सकता है, ferromagnetic भी हो सकता है, I think आप समझे क्योंगे, पहला diamagnetic है, यह होती है, clarity अगर आपको इसमें आई है, मैंने पुरी कहानी खोल दी, कि पुरा chapter ही पढ़ा दिया, मैंने आपको, time बले लग गया होगा, पता नहीं, एक सब मतलब होता है, kind of resistance with very small magnitude, यह सबके सब answer आपको दिख रहोंगे, देखो, कितने चोटे-चोटे answer है, ओम में, तो kind of resistance ही होता है, उसे हम शंट कहते है, और इसको, देखो, मैं दिखाता हूं किया, यह बोल रहा है, कोई एक emitter type का है, और यह emitter कितना, an emitter of resistance 0.81 ohm, इसका resistance इतना है, इसका resistance इतना है, दूसरी बात, reads up to 1 ampere, क्योंकि emitter का खाम होता है, वो reading वगरा देता है, आपको emitter में current की, तो वो बोलना है कि 1 ampere तकी reading ले सकता है, यानि इससे ज़्यादा current इसके पास नहीं आ सकता, किससे ज़्यादा से एक ampere से ज़्यादा current यह अपने अंद अगर मैं इसके just a parallel, यहाँ पे इसके just a parallel में एक कुछ एक छोटा सा resistance लगा देता हूँ, और इसका नाम मैं रख देता हूँ shunt, अच्छा सुनो ऐसा क्यों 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 होगा, यह मेरा system था पूरा जिससे मेरा current वगेरा आएगा, अब समझना, पूरी की-पूरी कहानी clear हो क्योंकि सर जब मेरा current आएगा, मैं चाहता हूँ कि पहले तो एक ampere current आता था, तो इसकी विचारी की capacity है कि भाई मैं एक ampere ले पाऊँगा, इससे ज्यादा नहीं मेरे से हजबनी होता है, एक ampere ही बस मेरा digestion इतना ही है, एक ampere का, अब मुझे बताओ, मैंने भेजना 10 ampere, और basic phenomenon है, कि जहाँ पर resistance कम होता है, आप खुद बताओ, आपको जहाँ पर resistance कम मतलब जहाँ पर आपको लोग register करते होंगे, वहाँ जाना पसंद करते होंगे, कोई भी इंसान है, कोई भी चीज़ दुनिया की, जहाँ पर उसे opposition मिलता हो, वहाँ जाना पसंद नहीं करती, तो व काम ही होई है, अब शंट उसके लिए हमें कम से कम शंट चाहिए होगा, कम से कम resistance, और इसको हम parallelly connect करते हैं, ऐसा क्यों सर, ऐसा इसले करते हैं, ताकि हमारे system का net resistance हमेशा कैसा रहे, कम रहे, क्योंकि जब भी आप system को parallelly connect करते हो, दो resistance को, तो net resistance आपका कम हो जाता है, अगर आप सोचो, दोनों को resistance को ऐसे add करते हैं, तो इसका 10 और इसका 2 बारा हो जाता, लेकिन अगर आप इन्हें parallelly connect करोगे 10 और 2 को, तो 10 दूनी 20 और 10 दूनी 12 बारा, इकम बारा, वन पॉइंट सम्थिंग हो जागा, कितना कम हो जागा resistance, parallelly connect करते हैं, इसलिए से parallel connect करते हैं, अ value कितनी हैester, जो भी i s की value, यानि कि जितना जो plus इसके पास हो योë exactly plus क्योनों same plus स्य जूड़े हो, और जो negative इसके पास हो ज्यूड़े हैं, बस, आम इसके across potential difference कितना होगा, sir, v across r, भराबर, v across s हो जाना चाहिए, potential drop पहले हम, kut Gabe , v is equal to i r, i कितना है수 बनें i कितना हैं, 9 amp, r कितने है ऐसी तो निगालने है हमें 0.81 डिवाइड बाइड बाइड नाइन जिरो एट इन नौन अमा इकासी बटे सौ और एस बर आपर 0.09 बस खतम और यह क्या है रेजिस्टेंस आंसर आगया यह आंसर आपका बी ऑप्शन बीद राइट आंसर इसलिए जदा टाम लग जा रहा है इसलिए मैंने सेक्शन को अलग लग लिया होने के लिए आठवाई को इसन चल रहा हो सकता लगेगी काप है लेकिन बीच में जो कॉंसेट प्र इंपोर्टन है क्योंकि मैंने पहली बोला यह तो एक बहान है हमें कहीं और जाने है अब यह क्वेशन डिरेक्टली आ रखा है आपके वही वही टॉपिक जो भी मैं पीछे पड़ा था समयं डिसक्शन किया सेप्टिबिलिटी वाला मैगनेटिसम का सिंपल टॉपिक है एक बारी मां अब देखो जब तक हमें कॉंसेट नहीं बता है कि मेंगनेटिक मूवमेंट क्या होता है अभी पीछे बता दिया था इसलिए मैंने आपको यह समझाता हूं मैं क्या कर रहा हूं यह इलक्ट्रोन जब अराउंड न्यूकलिस कर रहा है यानि कि जब भी कोई चार्ज तो उसके आसपडोस पर मैंगनेटिक फिल्ड होगा है हमने पड़ा है और जब यह रिंग वगरा में गूंगता है तो यह तरह का मैंगनेटिक पोल की तरह काम करता है जैसे कि मैंने पीछे आपको बताया था कि M बराबर होता है I A अगर आप भूले ना हो तो I A बोला था कि कि कितना current produced होगा एलकट्रों के current रिक्तरों के current फोगा इलक्तरों के current रिक्तरों का charge per unit टाइं में कितना बागा रोंगा रहा होगा इन टाइम T, T उसका time period हो गया, तो ये क्या निकल दाएगा, ये basically निकल दाएगा, उसकी velocity टाइप है, अट समझ पार हो मेरी बाद, मैं ही कहना चाहरा था था, कि अगर मुझे time निकलना है, तो क्या होगा, ये, कि आप मेरी बात को थोड़ा बात समझ पा रहे है क्योंकि उन्होंने हमें बोला है बोला नहीं है कि किस velocity से move कर रहा है चलो हमने V बोल दिया तो M बराबर हमारे पास E हो गया और रही बाद T की तो T को मैंने लिख दिया 2 πाई R और यह हो गया V ठीक है उपर जले गया और यह result आ गया पाई R इन्टू R और यह पाई R इस R से कड़िया M बराबर आ गया E V R अपॉन टू शायद समझ गया होंगे अब आप एकदम समझ गया होंगे कि इन्होंने L की बात करिये L मतलब होता है इसके बाद एक कहानी और सुरू होती है लेकिन यह तो एक बेसिक मानों से यार यह तो दिरे दिरे नहीं याद हो जाता है इतनी प्रैक्टिस हो जाती है उस पर वैसे बताओं तो मुझे भी याद होना चाहिए था लेकिन जा यह बहुत हमें निकाल कर देख देख लिया एसे अपने कोई चाहिए कि कभी गनी जान तो फटावर से निकाले जहां से आपकी घर में बिजली आती है उस बिजली को आपके घर तक पहुँचने में वो तो आपकी घर तक आती है चलो एक-दो किलोमेटर के दायरे में होगी कहीं पे लेकिन एक जगे से बहुत-बहुत लाजर डिस्टेंस तक electricity को ले जाया जा सकता है transmit करवाया जाता है wires वागेरा के द्वारा आप देखते होंगे कि किसी state से किसी दूसरे state में बिजली पहुंच रही होते हैं तो काफी दूर से दूर तक बिजली पहुंचाई जाती है क्योंकि कहीं ऐसा होता है कि production काफी हाई होता है इन चीजों का तो वो state वो state दूसरे state को बेचता है इंडिया में ऐसे चलता रहता है तो कुल मिलाकर यह transmission करना है अमानलिया आपने बनाई यहाँ पर कुछ बहुत ज़्यदा आपने एक amount of electricity बनाई अब आप उसको वहाँ भेज रहो इतना तो वह जाते जाते दम तोड़ देगी अपना रास्ते में तो use क्या करोगे इसके लिए हम एक कोशिस करते है हम उस electricity को जो होता है उसको हम step down कर देते है अब मैं बताओंगा step down step up क्या है वैसे चीज़े बता ही रहती है basically हम उसकी power में जो power में जो कमी आए यानि कि power में कैसे हैगी सार सोचो कि इतनी लंबी वायर से जब वो होके जाएगी कितना ज़्यादा heat का heat की फॉर्म में loss होगा energy का यानि current का क्योंकि current की heating effects भी है तो इसी निए हम क्या कोशिस करते है कि हम उस power तो power को तो हम बड़ा घटा नहीं सकते लेकिन हम उसको कुछ changes कर सकते हैं क्या इधर देखो हम जानते है प बराबर वी आई होता है जानते हो अब आप यह भी जानते हो कि जो heat loss होता है या जिसने हम कभी-कभी कर दो i r से तो यह हो जाएगा i r मतलब i r हो जाएगा यह इतना हो जाएगा लेकिन अगर में heat loss कर रहा था तो मुझे t से बोल रहें कि क्या करते स्टॉप स्टैब्ड अप का हम इस्तिमाल करते हैं ता वोल्टेज आउट्पूट अब जनेरेटर स्टैब्ड अप यानि कि कहने का मतलब यह इसे ऐसे समझो या एपॉइंट से बी पॉइंट पर आप ले जा रहे हो किसी चीज को यह बोल रहें कि न यहां पर पोटेंशल हमें बड़ावा मिलता है यहां से पोटेंशल जो घया वसे घाटाके बहें यहां जा के जैके वो पोटेंशल बढ़ा गया यह इस्तैब अभण ने यूज किया यानि कि मैं potential को बढ़ा दिया अब सोचो जवाब potential को बढ़ा रहे हो तो आपको current को क्या करना पड़ेगा ताकि result आपका सेम रहे सर आमे current को घटाना पड़ेगा for example समझो माल लेते हैं पहले इसकी value इसकी value for example 5 थी और इसकी value 2 थी for example अब मुझे five को बढ़ा करके माल लिया मैंने five को बढ़ा करके एक बार हें आपकर मुझे जाणे इसका मतलब जब मैं three co ब喜歡 higher मैं उसको नहीं गटा बड़ए तो directly आप समझसेक्ता near या अगर constant होगी आप ऐसे भी समय सकते हो वी डिरेकल प्रपोर्शनल वन अपॉन आए यानि वी में बढ़ेगा तो आई घटेगा यानि कहने का मतलब यह कि अगर आप आई को कम से कम रखोगे तो आपको वी जादे स्यदा बढ़ाने पड़ेगा और आई कम से कम रखा क्यों दूघ्ernen जा रहा है क्योंकि आएकर कम से कम रखोगे तो ही यह जो P होगा कम से कम होगा क्यों की हच बराबर होता है एक तरा से पी टी और इसका मतलब हो गया स्क्वेम थतबभ वैइस चाहाँ कि Veiba कं करेंट अगर कराने तो आप जाहाऊगे कि मेरा कम से कम करेंट reduction of current, हाँ जी हमने current का reduction करना है क्योंकि current का अगर हम reduction करेंगे तो current के reduction से V को बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि P पे तो हम 6,6 करनी सकते, ठीक है, power loss is cut down, बिल्कुल सही बात है, power loss को हम कम करना चाहते है, आप समझगे, reduction of current and voltage, current और voltage क्योंकि एक साथ घटा बढ़ा नहीं सकते हैं, क्योंकि एक बढ़ेगा, आप समझ रहोंगे बात को, यहां से आप बढ़ाओगे तो दूसरा automatically घट जाएगा तो हमारा D option उससे आप से सही होगा, I think आप समझ पाई होंगे इस बात को the diagram below, the diagram below show the electric field E and magnetic field component of electromagnetic, अभी हाली में one shot बनाया था, इससे पहले जो last one shot अभी बनाया, वो इसी का बना हुआ है, अभी पूछने हैं, हमसे एक बात बता दो, हमने बोला क्या से, बोले electromagnetic waves जो होती है, उसमें बताओ कि the direction of propagation of easy question को यह बोल सकता है, the direction of pointing vector, मैंने हाली में आपको बताया था, direction of pointing vector, आपको या दोगा, pointing scientist का नाम था, वो हमेशा क्या होती है, direction of propagation हमेशा e vector cross b vector के बराबर होती है, मैंने कल ही आपसे बोले थी यह बात, जब हम आप रिसेंटल लेक्टर में था, b vector cross e vector मत करना है, गलती जाएगी, बस e vector cross b vector कैसे करना है, e नीचे पे से b की तरफ curl करो, आपका थम बाहर को आएगा, out of the plane आएगा, आएगा नहीं आएगा, आप देख लो करके, आप e से, e में right hand रखो, और b की तरफ curl करो, natural curl करो, आपका थम बाहर की तरफ आ रहा है, e पे हाथ रखा, b की तरफ curl करो, natural thumb बाहर की तरफ को आ रहा है, बाहर की तरफ कहने का मतलब, out of the plane आ रहा है, यानि कि इस पर direction यह होगा, यानि कि propagation of e and be out of the plane, perpendicular होगा, बात बिल्कु सही है, in a coil of resistance, भी एक अच्छा कोई सही है, in a coil of resistance, 100 ohm, a current is induced by changing the magnetic flux through it, the variation of current with time as shown in the figure, the magnetic opportunity, magnitude of हमें बताना है, इसमें, change in flux through coils, जब भी नहीं change in flux वाली बात आ रही है, तो मुझे लगता है कि हमें कुछ याद ना आए, हमें फरादे का लॉत याद आजाना है, हमें कुछ याद आए ना आए अगर, e is equal to minus d5 by dt, कि जैसे जैसे आप coil में change of flux करते हैं, वैसे वैसे दूसरी coil में, आपका induced हो जाता है emf, simple as a law, और e is nothing more than a voltage, यह kind of voltage है, अभी के लिए मैं directly V लिख देता हूं आपको, हमें दिख रहा है resistance वगेरा, तो directly V लेकर treat करते हैं, आप जानते हो कि आप पूछ रहे हैं, वह पूछ रहे हैं आप बताओ change in flux कितना होगा, आप change in flux का मतलब देखा जाए तो d5 पूछ रहे हैं हमसे हो, पोटेंशल होता है IR के बेराबर, तो IR रिटी हो गया, आपको यह निकालना पड़ेगा, और जहां तक कि मैं question मैं देख पा रहा हूं, resistance दे रखा है, और क्या दे रखा है, और बस graph दे रखा है, मुझे कुछ बोलने के जर्वत नहीं है, क्योंकि आपको दिख रहा है, I और T में, I को यह fixed type की चीज नहीं है, I is keep on changing with respect to time, तो हम क्या करेंगे सर, अब हम देखते हैं क्या करेंगे, क्या आपको पता है छोटी सी बात, कि हमारे पास क्यूब और T बराबर क्या होता है, I होता है, अगर आप सोचों, एक छोटा सा charge या छोटे से time interval में जा रहा है, तो जो current निकलेगा हो यह निकलेगा, यानि DQ बराबर उसे साब से IDT होगा, अगर आपने छोटा सा कभी भी integration पढ़ावा है, अगर आप समझ पा रहे होगे कि IDT का अगर मैं integration करूँ, मैंने AC पढ़ाते से में भी यह चीज़े पढ़ा रिखी है, तो DQ का integration क्या होगा, मतलब क्या, सर IDT का integration क्या होता है, अगर by chance आपने कभी integration देखा है, और गलती से आपकी match है अगर तो, तो आपको यह बात एकदम समझ में आ सकती है, जो मैं बात कह रहा हूँ, otherwise बाकी लोग skip कर देना इस बात को, मैं इतना से कह रहा हूँ, याद है, x-axis होती थी, यह y-axis होती थी, और यहाँ पर कोई एक कर्व होता था, और आप area निकालते थे, याद है कभी-कभी करा अपने सा, यह dx बोलते थे, से y बोलते थे, यह होता था y-dx, strip का, total integrate करते थे, आप बोलते थे, total area under the curve आ गया, यह चीज़ हम 36 बार पढ़ते हैं physics में, चाहे हम thermodynamics में PV कर्व पढ़ रहा हूँ, या फिर हम यह पढ़ रहा हूँ, अभी qdt curve, velocity time graph अगेरा पढ़ रहा हूँ, हम हमेशे एक बात पढ़ते हैं, कि यह जो लिखावा और यह जो लिखावा, इनके बीच में relation seriously जाता है, कि इनका integration अगर आप इस तरीके से करोगे, तो area under the curve आप relate करो, क्या आपको t के place पे, x के place पे t है, क्या आपको y के place पे current है, तो idt क्या होगा area, और वो जखके निकल क्या रहा है q, basically q is nothing, but representing the area under the curve, area under the curve, कुल मिला करके अगर आप इसका area निकालोगे, तो आपने q निकाल दिया, जो उस दौरा निकलावा charge की value वो निकाल दिया आपने, क्या मैं area निकाल सकता, मैं area कैसे निकाल हूँगा सर, आप area इसे निकालोगे कि आप बोलोगे half into base into height, base कितना है 0.5, height कितनी है उसकी 10 ampere का current था, 2, 5, 10, 5, 5, 25, 2.5, area निकल लिया, area 2.5 ampere, अगर हम बोलें तो आई की बात करेंगे तो, V is equal to IR होता है, क्यों निकाल दिया मैंने कितना 2.5, और T कितना था, 0.5, एक मिनट ना, बेट, तभी तो मैं कहूँ यह हो क्या रहा है, आप खुद ही देखो ने, क्या करने जैसा भी कुछ रहे गया, क्या आप लोगं के लिए, जब आप दोनों तरफ integrate करोगे, तो completely 5 में बदल जाएगा, और IDT आपका क्या हो जाएगा, Q हो जाएगा, Q हो गया, Q की value भी मैंने नीचे निकाल के दिया, आपको 2.5, जवाब इसको आप ऐसे multiply करोगे, 250, मतलब 250, जहां पर भी है, वेबर, क्योंकि वेबर फ्लक्स की unit होती है, I think आपको clarity आ चुके होगी, समझाया, इसमें clarity आई होगी, कि curve अगेरा क्या है, लेकिन अच्छा कोईसन तरीके से बूचाता, नया energy of an electron, देखो, यह atoms अभी हाली में पढ़ाया था, आप लोगों ने बहुत तो ने इसको देखा, और बहुत अच्छे से आप लोगों समझ भाया है, आप comment section में देखने को मिला था, इसकी detail तो मैं ज्यादा discuss नहीं कर सकता, लेकिन आपको बता सकता हूँ, यार आपको यार देखो याद होना, यह पूछा नहीं है, लेकिन मैं बता रहा हूँ, जैसे आप बहुत रेडियस जो होती है, यार बराबर 0.529 है ऐसे करके, तो जैसे करके आपकी रेडियस इस तरीके से डिपेंड ने करती है, वैसे ही करकर आपको याद होगा, अगर वैसे एक बार निकल गया, तो आपको वैल्यू मिलती है, माइनस का 13.6, अब क्योंकि हो हाइडरोजन एटम के लिए बात कर रहा है, तो जैट कितना हो गया, और जैट अगर वन हो गया, तो ई बराबर हो गया, माइनस का 13.6 upon n-square type का, यह है total energy, अगर इसका negative हटा दोगे, तो वो निकलेगी kinetic energy, और इसका अगर ठीक 2 गुना कर दोगे, 27.2 अगर कर दोगे, तो वो निकलेगी potential energy, negative के साथ, यह सारी चीज़े आपके दिवाम में एकदम से चमकनी चीज़े जो मैंने बाते बोली, इसलिए sample paper अभी करा रहा हूं, जब सारा से levels cover कर चुका हूं, ताकि आप लोग कोई concept में आपके understanding मिले, इसलिए काम हो सके, अभी तो आगे का पूरा पार्ट बचाओ, फिलहाल यह बोलने कि भाई यह बता दो कि negative science क्यों डाला भाई, इतना basic question पूछले, आप chapter में देखना मैंने बताई यह बात, क्या होगा सर, आप simple सोचो कि negative energy का मतलब इतना सा मातर होता है कि उन दोनों के बीच में bounding है, जैसे कि इसमें सीधर से question दे रहा है, minus 13.6 upon n square आई न, तो अगर आप n1 रखोगे तो कितनी आ रही हो, simple minus 13.6, सोचो कि दूसरा भी इसमें एक atom है, वैसे hydrogen में तो दूसरा shell ऐसा होता नहीं है, लेकिन दूसरे shell में चलेगे higher energy statement बोल रहे करा हम एक बारे के लिए, तो वहाँ पर energy की जो value आ रही है, आपको इसको divide करना पड़ेगा 2 के square से, यानि 4 से, and this will be like something like 3.4, आपको ऐसा मिलेगा, यह result मिलेगा, यह मिलेगा, आप मुझे सिर्फे बताओ which one is greater, जहीं से कहानी खतम, sir minus 13.6 and minus 3.4 में this thing is greater, greater, क्या आपको लग रहा है कि higher energy state, higher, आप सच में लग रहा है कि आप higher energy state में जा रहे होगे, क्योंकि उपर जाने पर energy higher हो रही है, आप समझना जा रहा हुआ है, आपको नहीं लगता, ऐसे ऐसे करते करते ही, जब यह negative से, जैसे यह number line है, number line हो minus 13.6 इधर कहीं होगा, minus 3.4 इधर कहीं होगा, यहां कहीं 0 होगा, और यहां कहीं positive values होंगी number line में, आपको नहीं लग रहा है कि जैसे सब higher energy state में जा रहे हो तो आप इस तरफ जा रहे हो, तो कभी ऐसा भी time हैगा, जब आप 0 पे जाओगे, हां सर आएगा ऐसा type, और फिर कभी ऐसा भी आगा जाओ, positive जाओगे हां सर, तो 0 यह basically वो time है, जिस समय इनके बीच में, बिल्कुल आंखरी बार bounding मनी होगी, इसके बाद energy दोगे तो फरार, अब सरल सब्दों में समझे पूरी कहा नहीं को, इसका मतलब यह है, कि जैसे इस electron को minus 13.6 joule energy है, यह सीरी सी बात कहना चाहरा है, कि अगर आपने गलती से भी से plus की 13.6 joule दे दी, plus की, तो plus और minus exactly answer 0 हो जाएगा, अब यह free हो जागा, boundation नहीं देएगा, अब इस clear है, थोड़ी सी बात समझ भाई, क्या कहना चाहरा हूँ, तो negative sign बताता ही है, कि इसको free करने के लिए कितनी और energy की जरुवत है, अभी यह bounded है, negative sign बता रहा है, यह bounded है, छेड़ना मते से, इसलिए electron is bounded with the nucleus, शायद मैं बता वाने में सक्षम रहा होगा, क्या है भई, खतम होगया है, मेरे खाल से इतना ही, अभी MCQ हमारे पास शायद इतने ही होगे, इतने कही है, और मुझे लगता है कि मैंने इसलिए लिए, इसलिए मैंने बाकी parts अभी स्केनी लिए, और I hope students, जो कुछ आपको पढ़ाया और आपको समझ में आया होगा, आपक क्यों करा दो ये वाली बुक्के वाली बुक्केर, अगर आपके बास की कोई soft copy इस तरह की मौझूद है, तो आप मुझे से send कर सकते हैं, मैं कोशिस करूँगा कि उसी से मैं directly आपको आपकी जोगी questions करें, बहुत जरूरत होती है, आपके like की, share की, subscribe करने की, मैंने कोई paid course व कुले की ज वाली बुक्ति करें कोई जातां, अगर जाते हैं, करें दो करेंके जातां।